नमस्कार दोस्तों मैं विलासुष गोड़े और आप देख रहे हैं आपका पसंदीता वेग न्यूज चेनल सुप्रेम पावर आईए एक नज़र डासे हैं आज की मुख्य खबरों पर खबर मध्यपरदेश के बालगार जीले के उक्वा से खराब मौसम होने से किसानों के चहरों में आई मासूमी परतमान में सीत लहर का मौसम चल रहा साल में तीन मौसम आते हैं सीत रीथो वर्सा रीथो यें इंग्रिसम रीथो किन्तु अचानक मौसम खराब हो जाने के कारण किसाने और मजदूरों की चिंता बढ़ जाती है जैसे कि लगबग दो-तिन दिनों से मौसम खराब होते जा रहा सीत रितू के साथ-साथ वर्सा रितू भी सुरू हो जाती है साथ ही कोरा बिछा जाता है उकवा छेतर के किसानों ने बताया कि कुछ किसानों के धान कट चुके और खेत में रख दिये गए अभी उनकी मिसाई नहीं हुई और मौसम खराब होते जा रहा साथ ही पानी भी आता है जिसके कारण धान का कलर बदल जाता है जिसके कारण हमको नुकसान होते जा रहा, कुछ ग्रामिडों ने भी बताया कि मौसम कराब होने से बिमारियां भी पैदा होती है जिसके कारण तबियत खराब हो रही वैसे भी अभी लगबक कुछी महिनों में कोरोना वाइरस से मुक्ति मिली और मौसम इस तरह खराब होते जा रहा सुप्रेम पावर नियूस के लिए बाला घा टुकवा से असो क्राउट की रिपोर्ट मेरा नाम प्रकास्टन भी से में आ रहे तो मैं उत्वा दल्दला ग्राम मंचयत दल्दला है यह बताए अभी दो तिन दिन से मौसम खराब चल रहे हैं कई थोड़ी थोड़ी भूंदा बांदी भी हुरी पानी भी आ रहा है कोहरा भी छाया हुआ है तो इससे आपको कि पूँरा गिरने से जो है तूशे की फ़सल को नुक्षान है इसकी अपनी अदिक अधिक आया तो सान है अभी जो बर्तमान में जैसे आज की स्तितिय कि आज एक्डम को हो अचाया था रात के दूबे सो फानी आ रहा था तो इसससे क्या क्या करें की दाना में जिस वोना सब्सक्राइंगे ज्युक्त ऐसे टार के यह और अच्छा बजाएजार सब्सक्राइब जया ज्युक्त आन की दान खराब हो जाएगी कि दान फरेंब जाय घंट कॉने जावजाईगे नहीं किसानों को फाइदा है कि नुक्सान है अच्छा